नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MedPharma 24x7 में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे mupicip ointment के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Mupicip ointment Cipla कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जो कि 10 ग्राम ट्यूब के फॉर्म में आता है और इसके एक ट्यूब की कीमत है 213 रुपीज़। इस मेडिसिन का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है यानी सॉल्ट कॉम्पोजिशन, वो है mupirocin 2% वेट बाय वेट। बात करेंगे इसके यूजेस के, यानी किस मेडिकल कंडीशंस में ये मेडिसिन इस्तेमाल किया जाता है। तो ये एक तरह की एंटीबायोटिक दवा है जो कि किसी प्रकार की स्किन इन्फेक्शंस जो कि बैक्टीरिया द्वारा हुआ हो उसे ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर आपको इम्पेटिगो है यानी छेपिया हो गया हो, आपको फोड़े फुंसी हो गए हों, या फिर अगर आपको फोलिक्यूलाइटिस यानी बाल तोड़ जैसी प्रॉब्लम हो गई हो, तो आप इस ऑइंटमेंट को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके शरीर में कहीं भी कट्स हो गए हों या फिर कहीं घाव हो गया हो या फिर कहीं खरोंच लग गई हो, तो भी आप इस दवा को यूज़ कर सकते हैं। बात करेंगे इसको यूज़ कैसे किया जाता है। तो ये दवा आप दिन में 2 से 3 बार लगा सकते हैं अपने अफेक्टेड एरिया पर, या फिर आपके डॉक्टर ने आपको जिस प्रकार इसका Dose रिकमेंड किया है आप वो भी फॉलो कर सकते हैं। ये ऑइंटमेंट लगाने के कुछ Side Effects हो सकते हैं, जैसे कि आपको अफेक्टेड एरिया पर बर्निंग सेंसेशन हो सकता है, आपको इरिटेशन हो सकता है, अब वहाँ पे आपको ड्राइनेस हो सकती है या फिर आपको रेडनेस हो सकता है। तो ये सारे ही Side Effects इतने सीरियस नहीं होते हैं, बहुत ही टेम्परेरी हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि ये Side Effects आपको परेशान कर रहा है तो आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर करें। बात करेंगे कुछ प्रिकॉशंस के, यानी ये दवा लगाने के दौरान हमें किन बातों का ख्याल रखना है। तो अगर आप प्रेग्नेंट हैं या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो आप अपने डॉक्टर के एडवाइस के बिना इस मेडिसिन को ना लगाएं। अगर आपको एलर्जी है या फिर अगर आपको किसी प्रकार की एलर्जी की हिस्ट्री रही हो तो आप अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म ज़रूर करें। ये ऑइंटमेंट आप अपने आँख और नाक के करीब ना लगाएं, तो आप इस बात का ध्यान रखें। अगर आप किसी और मेडिकेशंस पर हैं, आप किसी और बीमारी का दवा ले रहे हैं, तो आप अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म ज़रूर करें। तो ये था दोस्तों आज mupicip ointment के बारे में। इसके रिगार्डिंग अगर आपको और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।